हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का Super English class में। मैं सीवी राज आपको इस वीडियो में आज बताऊंगा hindi name को English में कैसे लिखेंगे। तो मैंने इससे पहले एक टेबल लिखाई थी जिसमें आप लोगों को hindi name को English में लिखने के लिए किस अक्षर से कौन सा अक्षर बनते हैं तो वो याद करना पड़ेगा। जैसे छोटा आ से ए और डबल आ बनेगा बड़ा आ से, तो ये सारे अक्षर याद होंगे तभी आप English में कर पाएंगे नेम। तो प्रैक्टिस के लिए ये सिंपल नाम मैंने कुछ लिख रखे हैं, तो देख लीजिए फ्रेंड्स। जैसे अमन लिखा है तो डब ये बनेगा, छोटा आ से ये बनाएंगे और यम बनाएंगे माँ से, और जो इसके स्पेस में जो बीच में ए आएगा वो जब अक्षर जुड़े नहीं होते हैं तब ये लिखेंगे और ना से यन बनेगा। कमल, तो का से बनाएंगे के, ये लिखेंगे बीच में और यम लिखेंगे माँ से और ए लगाएंगे और यल बनाएंगे लास्ट में। जैसे अलका है तो छोटा से ए और यल से बनेगा ल, ला से होता है यल, तो यल यहाँ पे करेंगे और ए लिखेंगे, के बनाएंगे, अलका हो गया। बादल में बी बनाएंगे और एक जो बड़ी आ की मात्रा है तो यहाँ पे ए लिखेंगे और दा से बनेगा डी ए एल, बादल हो गया। Madan M A D A N, दा से डी बनेगा। तो फ्रेंड्स एक दूसरा नाम देखते हैं काजल। का से बनाएंगे के, बड़ा आई की मात्रा लग गया है तो ए बनाएंगे, जा से जे बनेगा और ए लिखेंगे, एल बनाएंगे, काजल हो गया। शारदा, शारदा एस एच बनता है सा से, बड़ा की मात्रा है तो ए बना लेंगे और आर से बनाएंगे, रा से आर बनेगा और इसमें एक ए लगाएंगे और दा से डी बनता है और एक डंडा लगाएंगे, इसमें शारदा हो गया। पायल देख लेते हैं तो पी से बनाएंगे, पा का मतलब पी लिखेंगे, यहाँ पे एक बड़ा आ की मात्रा है तो ए बनाएंगे और या से बनेगा बाई और ई की मात्रा है तो एल बनाएंगे, पायल हो गया। गगन, तो गगन जी बनेगा गा से और ए बनाएंगे बीच में, फिर जी है और ए लिखेंगे, फिर एन। ये जब कोई अक्षर जैसे कल्लू होता है तो उसमें डबल ए तुरंत तुरंत बनेगा, उसमें ए नहीं लिख सकते हैं, इसलिए ए अक्षर अलग अलग हैं, इसीलिए यहाँ पर ए, ए लगाएंगे। और दूसरा नाम देख लेते हैं राम सागर, तो आर बनाएंगे, रा से एक डंडा है मतलब बड़ा की मात्रा से आ ए बना देंगे और माँ से यम बनेगा राम। सागर के spelling यस बनाएंगे और बड़ा की मात्रा के लिए ए और जी बनाएंगे, गा से ए लिखेंगे और आर, सागर हो गया राम सागर। रामपाल, तो रा से आर, बड़ा की मात्रा से ए और यम से मा, यम से मतलब माँ, रामपाल पी ए एल, तो यहाँ पे पी जो है वो पा से ही आएगा। भारत, बी एच बनेगा भा से, बी एच बड़ा की मात्रा से ए, आर बनाएंगे, रा बना है इसलिए ए लिखेंगे, ता से बनेगा टी, भारत। अब फ्रेंड्स यहाँ पे राम प्रकाश आ रहा है नाम, तो आर बनाएंगे, रा से बड़ा की मात्रा लगाएंगे तो ए बनेगा और यम बना देंगे माँ से, राम हो गया। प्रकाश, पा से बनाएंगे पी, इसमें रा टंगी हुई है तो आर यहाँ पे बनेगा, ए लिखेंगे और का से बनेगा के, ए लिखेंगे, एस एच, जब सा बनी होती है गोलिया वाला तो एस एच बनेगा, राम प्रकाश हो गया। और नेक्स्ट अक्षर है बलराम, तो बी से बनाएंगे, बा जब होता है तो बी बनेगा और ए लिखेंगे और ये एल जो है लास्ट से बन जाएगा और आर ए एम, तो आर लिखेंगे, रा है इसलिए बड़ा की मात्रा है तो ये बनाएंगे यम, बलराम, माँ से यम। पवन कुमार, तो पी ए और डब्ल्यू यहाँ पर इसलिए दोस्तों बनाएंगे क्योंकि बा से बी वी ए बनता है और डब्ल्यू भी बनता है, तो यहाँ पे हमने बहुत ज़्यादातर देखा है डब्ल्यू लोग बनाते हैं, तो डब्ल्यू हम भी लिखेंगे। ए एन पवन कुमार के spelling के लिखेंगे, छुटू यू की मात्रा लगेगी तो यू बनाएंगे ना, छुटू मतलब छुटू की मात्रा से यू बनेगा। और यम से आप लोग जानते हैं यम जब आता है जहाँ पे माँ लिखा होता है वहाँ पे यम लिखा जाएगा और ए लगाएंगे आर बनेगा रा से, तो पवन कुमार हो गया। अब दूसरा नाम देख लेते हैं राजकुमार, तो रा बनेगा तो ए बना देंगे और बड़ा की मात्रा से ए लगेगा, जे लिखेंगे, राज हो गया। अब कुमार के spelling के, छुटू की मात्रा है यू बनाएंगे और माँ से यम बनेगा, ए लिखेंगे, बड़ा की मात्रा है इसलिए आर बना देंगे राज से। नेक्स्ट है राम सहाय, तो आर बना है तो रा से ए बनेगा और यम से माँ है और सहाय तो यस बनाएंगे सा से और ए लिखेंगे यहाँ पे। जब दोनों अक्षर एक में जुड़ नहीं रहे होते हैं तो ए बनाएंगे और हा से एच बनेगा और बड़ा आ की मात्रा लगा है तो इसलिए ए बाय लिखेंगे। राम सहाय। जसकरण तो जे बनाएंगे जा से, ए लिखेंगे सा से यस बनता है जस हो गया और करण का से के बनाएंगे और ए लिखेंगे और फिर ए लिखेंगे। आर लिखने के बाद रा से आर हो गया, ए एन जसकरण हो गया। जब दोनों अक्षर सिंगल हों और उसमें कोई भी जुड़े हुए ना दिखाई पड़े तो उसके बीच में ए लगाएंगे तो जसकरण हो गया। यहाँ पे है राम प्रका-, प्रसाद तो आर बनाएंगे, रा है इसलिए बड़ा आ की मात्रा लगाएंगे और फिर यम बनाएंगे। राम प्रसाद पी बनाएंगे यहाँ पर पा से और आर बना लेंगे, इसमें रा टंगा हुआ है। यस बनाएंगे, सा है इसलिए ए लिखेंगे और डी बनाएंगे, बड़ा की मात्रा है, राम प्रसाद होगा, पी आर ए। यहाँ पे दोस्तों ये छूट गया था। जब दोनों अक्षर अलग अलग हों, जुड़े ना हों एक में, तो ए लगेगा, राम प्रसाद होगा। और माया राम देखते हैं तो यम बना है तो माँ से आ गया, इसमें एक बड़ा की मात्रा है इसलिए ए, और बाई लिखेंगे यहाँ पे या है इसलिए और बड़ा ए की मात्रा लगी है तो ए बनाएंगे, माया और राम, आर रा है इसलिए और ए बड़ा की मात्रा है तो ए और यम बनाएंगे, राम हो गया, माया राम हो गया। यहाँ पे गंगा राम लिखा है तो जा जी बनेगा यहाँ पे, गा है इसलिए, और ऊपर जो ए लिखेंगे यहाँ पे दो अक्षर के बीच में कोई जुड़े हुए नहीं है इसलिए, और ऊपर एक बिंदी भी रखी है तो यन बनेगा यहाँ पे, जब ऊपर कोई अंग की बूंदी होती है तो यन बनेगा। और फिर जी लिखेंगे, यहाँ पे एक डंडा लगाएंगे, गंगा, इसमें एक यहाँ पे ये छूट गया था, गंगा हो गया। और राम है तो आर ए एम, गंगा राम। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग ये टेबल याद कर लेंगे बिना देखे तो आप लोगों को बहुत ही अच्छे तरीके से hindi name को English में लिखना आ जाएगा। तो दोस्तों ये प्रैक्टिस के लिए आप लोगों के लिए वीडियो बनाया था, तो आप ये कुछ नाम रैंडम किसी आस पड़ोस या गांव के लीजिए और फिर सिंपल नामों को English में बदलने की कोशिश कीजिए, जिससे आपकी प्रैक्टिस होती जाएगी और hindi name को English में आप लिख पाएंगे और English name को भी hindi में लिख पाएंगे।
तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो अभी थोड़ा इससे पाई मात्रा वाले नेम के लिए आएगा। तो आप चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड बटन के बटन को दबा दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए, जिससे हमारी नेक्स्ट आने वाली वीडियो आपको टाइम पर मिल सकेगी।